जय श्री राम। कैसे हैं आप? ईश्वर से यही कामना है आप हमेशा खुश रहें, तंदुरुस्त रहें और बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे, तंदुरुस्त रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएँ। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। नवरात्रे चल रहे हैं, नौ दिन तपस्या के दिन, नौ दिन अपने आप को एनर्जी लाने के लिए, अपने ऑरा को क्लीन करने के दिन है, अपने आप को पावरफुल करने के दिन है, अपने आ, अपने अंदर अट्रैक्शन लाने की दिन है। जितने सच्चे मन से, सिंसेरिटी के साथ में, फेथ के साथ में आप पूजा अर्चना करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं माता रानी ज़रूर पूरी करेंगे। पूरे सच्चे मन से प्रार्थना करिए, जो भी है, मगर उसके अंदर अपना फेथ डाल दीजिएगा। जब भी आप मंत्र का जाप कर रहे हैं या हवन कर रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, तो जो भी हम कर्म कर रहे होते हैं रियलिटी के अंदर वो चीज़ हो रही होती है। मतलब अगर आप मन के अंदर मंत्र का जाप कर रहे हैं, एक एनर्जी क्रिएट कर रहे हैं, वो सच में ही यूनिवर्स के अंदर जा रही होती है और आपकी सब मनोकामनाएं पूर्ण हो रही होती हैं। दशहरा पाँच तारीख का दशहरा है, बुधवार गणेश जी का दिन भी है। विजयदशमी, बुराई पर अच्छाई की जीत। भगवान श्री राम ने रावण का वध करके एक बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत और साथ में माँ भगवती ने महिषासुर का वध किया था। तो जितनी भी बुराइयां हैं वो ख़त्म करके विजय यश का प्रतीक है। इसी तरीके से हमारे अंदर जो भी बुराइयां हैं, हम हर साल दशहरा मनाते हैं, मगर इस साल कुछ स्पेशल बनाइए अपने लिए। अपने आप को भी, अपने अंदर की जितनी बुराइयां हैं उनको ख़त्म करिए। त्यौहार मनाने का यही मतलब होता है। त्यौहार का मतलब ये है कि कुछ ना कुछ हम उसके अंदर जो चीज़ें हैं उनको हम ग्रैब करें, अपने जीवन के उता, अंदर उतारें। ईर्ष्या है आपके अंदर, अगर निंदा आप करते हैं या आपको किसी चीज़ का किसी चीज़ के लेकर के गिल्ट है, कुछ भी चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों को ख़त्म कर दीजिए। उन सब चीज़ों को जैसे अग्नि के अंदर भस्म करते हैं, उसी तरीके से ये जो आपके अंदर का जो रावण है, जो आपके अंदर की नेगेटिविटी है, उसको भस्म कर दीजिए। फिर देखिए ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप नहीं प्राप्त कर सकते हैं। अब हमारे को दशहरे पे क्या करना चाहिए? दशहरे पे सबसे पहला काम आपने ये करना है, एक झाड़ू लेनी है। जिस समय दहन हो जिस समय दहन हो जाएगा रावण रावण कुंभकर्ण मेघनाथ का जिस समय जला दिया जाता है, उसके बाद में आपने एक काम करना है, एक झाड़ू लेनी है। झाड़ू के अंदर आपने एक लाल रंग का धागा बांधना है। जी हाँ, एक लाल रंग का धागा बांधना है और घर के जितने मेंबर हैं उनसे हाथ लगवा लीजिएगा। और जो भी आपके घर की जो दरिद्रता है या आपके जीवन के अंदर टेंशन है या बीमारी से आप लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान हैं, वो एक चीज़ ज़रूर बोलिएगा। बोलने के बाद में जो भी आपकी इच्छा है कि मेरे घर से ये सब चीज़ें ख़त्म हो, वो बोल करके उस झाड़ू को किसी को बताना नहीं है, चुपके से आप मंदिर में किसी कोने के अंदर रख आइए और पूरे फेथ के साथ में कि अब मैंने ये चीज़ अब बोल करके कि अब जो मेरे घर के अंदर जो भी नेगेटिविटी थी वो सारी की सारी ख़त्म हो गई है। आप ये करके देखिए। साथ में शमी का शमी का जो पेड़ होता है, इस दिन शमी के पेड़ के नीचे आप दीपक जलाइए, घी का दीपक जलाइए और उस दीपक को देखते हुए आपने जो भी आपके मन के अंदर है, शमी अग्नि अग्नि देव का प्रतीक है और जिस समय भगवान श्री राम लंका को जीतने के लिए गए थे तो सबसे पहले शमी के पेड़ की उन्होंने पूजा करी थी, वहाँ बैठ कर के पूजा करी थी। तो ये विजय का प्रतीक है। अगर किसी का काम नहीं बन रहा है तो शमी का पत्ता भगवान शिव के ऊपर चढ़ाने से हमारी मनोकामना पूर्ण होती है। तो अगर आपकी कोई भी ऐसी इच्छा है जो अभी पूरी नहीं हुई है तो दशहरे पर आपने ये दीपक जलाना है। एक तीसरा उपाय जो मैं आपको बता रही हूँ, ये आपने दशहरे वाले दिन से करना है और शरद पूर्णिमा तक करना है। आपको लगता है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है, अट्रैक्शन आपको लगता है कि कम होता चला जा रहा है, मतलब मैं अगर कोई बात बोल रहा हूँ और सामने वाले को नहीं समझ में आ रही है, तो ये आपके लिए है। दशहरे वाले दिन से आपने ये शुरू करना है। आपने चंद्रमा को देखना है। चंद्रमा शीतलता का प्रतीक है, ठीक है, हमारे मन को बहुत शांत करता है। तो ये आपने दशहरे वाले दिन शाम के समय आप सॉरी रात में आप चंद्रमा के एक टक होकर के ना, त्राटक जिसे कहते हैं, उस तरीके से आपने चंद्रमा को देखना है। कोई मंत्र नहीं करना है, कोई कुछ नहीं करना है, सिर्फ चंद्रमा को देखना है आपने। चंद्रमा की शीतलता आपके शरीर के अंदर जाएगी तो आप ऑटोमेटिकली आपके अंदर एक अट्रैक्शन आनी शुरू हो जाएगी। ये कब तक करना है? शरद पूर्णिमा तक करना है। समय एक ही रहेगा और आप जैसे जैसे आप करते रहेंगे आप देखेंगे कि आपके अंदर कितना फ़र्क पड़ना शुरू हो जाएगा। आपके अंदर एक बहुत ही अच्छा सा एक दैविक जिसे कहते हैं तेज जो है ना वो आना शुरू हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए, बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। अपने आप से ज़रूर प्यार करिए, मगर जो आज मैंने आपको बताया है अपने अंदर की जो बुराइयां हैं उनको ज़रूर ख़त्म करिए, तभी हम जीवन के अंदर आगे बढ़ सकते हैं। जय श्री राम।